हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे कि आपके जो पार्टनर हैं वो आज सुबह सुबह आपके बारे में क्या सोच रहे थे, क्या फील कर रहे थे, उनके इमोशंस, फीलिंग, डीप डिज़ायर्स, ठीक है, उनका एक्शन हम देखने वाले हैं आज के अपनी इस रीडिंग में। और टोटली हम देखेंगे कि क्या कुछ फील कर रहे थे वो आपके लिए आज सुबह सुबह, ठीक है। तो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। आप लोग मेरे साथ बने रहिए और बस आप ध्यान रखिएगा कि ये जो रीडिंग होती है ये एक जनरल रीडिंग होती है और कलेक्टिव होती है, timeless रीडिंग होती है, ठीक है। सो फुल फोकस कीजिएगा इस रीडिंग के ऊपर, क्योंकि ये जो रीडिंग है आप सबके लिए काफ़ी स्पेशल है, आप सबके लिए काफ़ी स्पेशल रहने वाली है। ओके, सो गाइड करें angels, universe, ancestors. New moon को लेकर के हम आज ये रीडिंग कर रहे हैं, तो फोकस कीजिएगा आप। मेरे व्यूवर्स के लिए प्लीज़ मुझे गाइड करें angels, universe, ancestors. Okay, guide करें एंजल्स। एक बार आप अपने एंसेस्टर्स को याद कीजिए। गाइड करें एंजल्स, फोकस कीजिए, प्लीज़ गाइड करें angels. Okay, very nice. Okay, very nice. Please मुझे गाइड करें angels. Chicken. Okay, the dark, ठीक है। Okay, bottom of the deck, house. Okay, house. Hmm, ठीक।
ओके, सो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है, सबसे पहले आपके और आपके पार्टनर के बीच की एनर्जी को मैं देखूँ। आपके पार्टनर थोड़ा सा मुझे डार्क एनर्जीज में ज़्यादा दिखाई दे रहा है। ऐसा लगता है जैसे कि ये पर्सन ब्लैक मैजिक वगैरह पे ट्रस्ट करते हैं, ठीक है। ब्लैक मैजिक या तो इनके घर में कोई करता होगा, या कहे तो इस पर्सन को लगता है कि इनके ऊपर किसी ने ब्लैक मैजिक कर दिया है। ओके, सो ये एनर्जी मुझे काफ़ी ज़्यादा फील हो रही है, ठीक है। मुझे यहाँ पे ऐसा दिखता है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो भी चाहिए, जो भी चीज़ें होती हैं, जो भी एक होता ना कि रिलेशनशिप परफेक्ट तरीके से चलता है, तो कहीं ना कहीं मुझे यहाँ पे ऐसी एनर्जी दिख रही है। ये पर्सन अपनी फैमिली के साथ रहते होंगे, मुझे ऐसा भी फील हो रहा है। इनकी फैमिली इनको काफ़ी मैनिपुलेट करती है, ठीक है। इनकी फैमिली में काफ़ी ज़्यादा मैनिपुलेटिंग एनर्जी है, काफ़ी ज़्यादा। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर जो है आपको कहीं ना कहीं, है ना, कहीं ना कहीं यहाँ की एनर्जी बहुत ज़्यादा तकलीफ़दायक रहती है और तकलीफ़दायक एनर्जी में मुझे यहाँ पे आप दोनों ही नज़र आ रहे हो, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में अभी तक एक स्टेबल रिलेशनशिप नहीं बन पाया। ऐसा लगता है जैसे लंबे समय से रिलेशनशिप चल रहा है, लेकिन इसमें अगर स्टेबिलिटी की बात करें तो स्टेबिलिटी आ नहीं पाई है, वो चीज़ें आ नहीं पाई हैं। यहाँ पे ऐसा लगता है जैसे कि आप दोनों के बीच में होना तो चाहिए था बहुत कुछ, लेकिन अभी तक नहीं आया। पास्ट में पास्ट में जो है ना, ऐसा लगता है कि बहुत कुछ चीज़ें हुई हैं आप दोनों के बीच में, जैसे कि बहुत आर्गूमेंट्स हुए, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हुई, बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स हुई जिनको बड़े आसानी से सॉल्व किया जा सकता था, लेकिन वो आसानी से सॉल्व ना करके आप दोनों उसमें और ज़्यादा उलझते चले गए और उलझते चले गए। आपके पार्टनर की एनर्जी काफ़ी अलग है, काफ़ी ज़्यादा अलग। मन जैसे कि एकदम बौखला गया है, ऐसी वाली एनर्जी है, जैसे कि समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करना है, क्या नहीं करना है, कैसे करना है। काफ़ी ये जो पर्सन है ना, आपके बगैर लॉस फील कर रहे हैं। आज सुबह सुबह मैं देखूँ तो ये पर्सन की एनर्जी मुझे लग रही है जैसे कि ये पर्सन के आसपास के लोग काफ़ी इनको टेंशन दे रहे हैं। इस पर्सन की फीलिंग्स हैं कि इनके घर में ही कुछ लोग हैं जो कि इनका माइंड डाइवर्ट कर रहे हैं, डिप्रेशन में डालने की कोशिश कर रहे हैं और ये पर्सन इतना ज़्यादा डिप्रेशन में चले जा रहे हैं कि ये पर्सन के मन में सुसाइड करने का भी थॉट आता है। ठीक है, ये पर्सन की एनर्जी ऐसी भी है, सुसाइड करने के भी थॉट्स आते हैं क्योंकि ये पर्सन के घर वाले लोग काफ़ी टॉक्सिक हैं। ठीक है, मैनिपुलेट काफ़ी ज़्यादा करते हैं, आप दोनों के रिश्ते को नहीं देखना चाहते हैं ये लोग। मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में काफ़ी ज़्यादा गुस्सा है, काफ़ी ज़्यादा मेंटल स्ट्रेस है। एक तरीके से देखा जाए तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है ना कभी-कभी कि इनका सर फट जाएगा टेंशन की वजह से, इतनी ज़्यादा टेंशन हो रही है आपके पार्टनर को। सुबह से ये पर्सन आज परेशान है, पास्ट की बातें, पास्ट की चीज़ें आपके पार्टनर को एकदम से परेशान कर रही हैं। आपके पार्टनर के दिल दिमाग में एकदम से बैठ गया है कि क्या करूँ मैं, क्या करूँ मैं, क्या करूँ। ये पर्सन रिश्तों को सही करना चाहते हैं, वहीं रिश्ते बिगड़ जाते हैं। ये पर्सन ने जब जब ट्राई किया तब तब इनकी फैमिली ने यहाँ पे इनके ऊपर बर्डन डाला या कोई और है जो इनके ऊपर बर्डन डाल देता है और इसी की वजह से यहाँ पे प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो भी है, जो भी चीज़ें हैं, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा एक होता ना कि जैसे समझ में नहीं आता है। ये पर्सन अपने वर्क में, अपने जॉब में अपने आप को बिज़ी रख रहे हैं। कहीं ना कहीं ये पर्सन अपने घर नहीं जाना चाह रहे हैं। ये पर्सन का दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन ने जो है ना यहाँ पे कुछ खोया भी है, आजकल कुछ खोया भी है। हो सकता है कि आ, इनके घर में किसी की या तो डेथ हो गई है या फिर आ, किसी बच्चे की भी एनर्जी लग रही है, जैसे कि कहीं ख़त्म होने के चांसेस मुझे नज़र आ रहे हैं। ऐसा लगता है कि जैसे कुछ पेनफुल गुजरा है और उसका प्रभाव आपके पार्टनर के ऊपर आ रहा है। इनके घर में या इनके आसपास कुछ ऐसा पैतृक दोष मुझे नज़र आ रहा है, ठीक है, जिसकी वजह से आपके पार्टनर का माइंड बहुत डिस्टर्ब हो रहा है, बहुत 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 ज़्यादा डिस्टर्ब। इनको खुद को समझ में नहीं आ रहा है कि ये पर्सन अपने आप को कंट्रोल करे तो कैसे करे, इन थॉट से निकाले खुद को तो कैसे निकाले। ये पर्सन का माइंड इतना ज़्यादा स्ट्रेस में चल रहा है कि ये पर्सन एकदम से जैसे कहते हैं ना कि मतलब समझ में नहीं आता है कि यार मैं जीऊँ या ख़त्म कर लूँ खुद को। ये पर्सन का इतना ज़्यादा स्ट्रेस बढ़ जाता है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये पर्सन को जो है ना आपका साथ चाहिए, आपका जो साथ है इनके लिए काफ़ी अच्छा होता है। आप जो है इनको संभाल लोगे इस सिचुएशन के अनुसार से। लेकिन ये पर्सन, ये पर्सन के पास जब आप जाते हो कहीं ना कहीं ये पर्सन चिल्लाने लगते हैं, कहीं ना कहीं ये पर्सन अपना गुस्सा दिखाने लगते हैं आपको। ये पर्सन को सेक्सुअल चीज़ें भी करनी है आपके साथ, सेक्सुअल रिलेशन भी बनाना है आपके पार्टनर को। मुझे ऐसा फील हो रहा है, ये कार्ड मुझे बता रहा है, क्लियर बता रहा है कि आपके साथ आपके पार्टनर को चाहिए सेक्सुअल रिलेशन भी चाहिए, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो रिलेशन है, जो जो चीज़ें हैं काफ़ी स्टक हैं, काफ़ी ज़्यादा स्टक हैं। रिलेशनशिप में काफ़ी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि अनएक्सपेक्टेड तरीके से होती हैं, अनएक्सपेक्टेड हैं ये। आपके पार्टनर को बहुत अच्छे तरीके से मैनिपुलेट किया गया है इस रिश्ते में, बहुत मैनिपुलेट किया गया है, बहुत मैनिपुलेट करने की कोशिश की गई है, अपने काम को निकलवाने की कोशिश, या कहें तो अपनी इच्छाओं की पूर्ति हेतु कुछ लोग ऐसे हैं जो कि इनको यूज़ कर रहे हैं और आपके पार्टनर को पता है उनकी इंटेंशन क्या है या इन उनको किस तरीके से आ, किस तरीके से यूज़ किया जा रहा है आपके पार्टनर को। काफ़ी इनकी फैमिली हो या इनके कुछ अपने रिश्तेदार हैं जो कि इनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में डाल रहे हैं, बहुत प्रॉब्लम में, ठीक है। मन बड़ा घबराया हुआ सा है आपके पार्टनर का। गाइड करें एंजल्स, आज सुबह सुबह मेरे व्यूवर्स के पार्टनर क्या सोच रहे थे? ओके, आप लोग रूही की रसोई चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और वहाँ पे मैं आप लोग को फ्री रीडिंग दूंगी उस चैनल पे, रूही की रसोई चैनल पे इसी मंथ, ठीक है। इसी मंथ मैं लाइव आने वाली हूँ, तो उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उस चैनल पर वीडियो देखिए और उस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, ठीक है। और जिसका कमेंट ज़्यादा रहेगा, ठीक, ज़्यादा वीडियोस पे रहेंगे, उसको उसकी फ्री रीडिंग मिलेगी चैनल के ऊपर, ठीक है। यानी कि मैं जब लाइव आऊँगी उस दिन मैं उनकी रीडिंग करूँगी। तो फटाफट करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। The high priestess, yes, manipulate तो किया गया है इनको, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा जो रिश्ता है, थोड़ा सा थोड़ा सा मुझे दिख रहा है कि थोड़ा आ, होता है ना कि लाइफ में चीज़ें रुक सी जाती हैं, ठीक है। थोड़ा सा ऐसा लगता है कि आ, आपके और आपके पार्टनर के बीच में ना कोई तीसरा ज़रूर है जो कि माइंड गेम खेल रहा है एकदम से। ये इनकी मदर हो सकती हैं, सिस्टर, भाभी, कोई भी हो सकता है जो कि माइंड गेम खेल रहा है इनके साथ, इनकी इच्छाओं के साथ खेल रहा है और इनको पता नहीं है, इनके माइंड पे कंट्रोल है किसी का, इनके माइंड पे किसी का कंट्रोल हो चुका है, बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल हो चुका है, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है, ठीक है। गाइड करें एंजल्स।
गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स। आपके पार्टनर आपके तरफ आना चाह रहे हैं। आज आपके पार्टनर को मिलने की इच्छा बहुत ज़्यादा हो रही है। ये पर्सन अपने आप पे काबू नहीं कर पा रहे हैं। इनके घर वाले भी रोक रहे हैं ना इनको कि नहीं, नहीं जाओ, नहीं मिलो, नहीं बात करो, कॉल मत करो, मैसेज मत करो उसको, किसी भी प्रकार का कोई कांटेक्ट मत करो उसको। नहीं मानेंगे ये पर्सन, नहीं मानते हुए दिखाई दे रहे हैं। इनके अंदर देख रहे हो पैशन, देखो यहाँ पे ये सब वॉन्ड्स का पैशन है। ये सब वॉन्ड्स कुछ भी कर गुजरने का कार्ड है, कुछ भी कर गुजरता है ये इंसान। तो ये एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड जो कि बता रहा है कि आपके पार्टनर के अंदर सेम वही फीलिंग्स ला रहा है, सेम वही इमोशंस ला रहा है। ये पर्सन को बस करना है तो करना है, इनकी ज़िद है, इनकी ज़िद है कि आप इनकी लाइफ में आओ और आप उसी तरीके से इनकी लाइफ में आओ जिस तरीके से ये पर्सन ने आपको इंसल्ट करके बाहर निकाला था, ठीक है। यानी कि कहें तो ये पर्सन आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, आपका पैर पकड़ लेना चाहते हैं। ये पर्सन सोच रहे हैं कि मुझे जाना है, मुझे एक्शन लेना है, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन को ख़त्म करना है, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन को ख़त्म करना है आपके पार्टनर को एकदम से टोटली ख़त्म करना है। अचानक से आपके पार्टनर की एनर्जी आ रही है कि एकदम से बदल गई है, एकदम जो ये सब पता है क्यों हो रहा है आपको, पता है ये आज सुबह सुबह ये क्यों हो रहा है। आपके पार्टनर के ऊपर सूर्य ग्रहण का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा है, बहुत ज़्यादा, ठीक है। और ये न्यू मून भी है तो प्रभाव तो पड़ना ही है, डबल प्रभाव पड़ेगा। तो आपके पार्टनर के अंदर वो निगेटिव एनर्जी है ना ख़त्म, और यहाँ पे पॉजिटिव एनर्जी यहाँ पे एकदम से अचानक से स्टार्ट होती हुई एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। अचानक से बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आपको करने को, आपको देखने को मिलेंगी। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है princess of prince of swords का कार्ड। आपके पार्टनर आज सुबह सुबह एकदम से तैयार हो गए थे कि अरे चलना है, चलना है, नो कॉन्टैक्ट ख़त्म करना है, ठीक है, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन ख़त्म करना है। आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव नेचर के हैं और ये पर्सन ने सोच लिया था कि भाई उठा ले जाऊंगा तुझे मैं डोली में, है ना, वही बात है, ठीक। तो ये पर्सन जो है ना एकदम से फटाफट करके एक्शन लेने वाले थे। देखो मैंने कहा ना उठा ले जाऊंगा तुझे मैं डोली में, शादी को लेकर के मैंने कहा, और यहाँ पे मैरिज का कार्ड आ गया। देखो मैरिज निभाना है या मैरिज करना है आपके पार्टनर को, ये पर्सन रुकने वाले नहीं है, रुकने रुकने वालों में से नहीं है। हालांकि इनको कंट्रोल काफ़ी ज़्यादा किया जाएगा, चाहे ब्लैक मैजिक का यूज़ किया जाए, चाहे इनको मैनिपुलेट किया जाए, चाहे किसी वजह से भी इनको रोकने की कोशिश की जाए। इनको रोकने की कोशिश इनके घर वाले या इनको जो कंट्रोल कर रहा है थर्ड पार्टी, वो पूरी तरीके से करेगा, पूरी तरीके से कंट्रोल करेगा आपके पार्टनर को कि नहीं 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 तुम मत जाओ, तुम्हारा ये हो जाएगा, तुम्हारा वो हो जाएगा, बहुत सारी कुछ चीज़ें होंगी यहाँ पे। आपकी एनर्जी चेक करते हैं, उसके बाद देखेंगे आगे इस रिश्ते में क्या होने वाला है।
मेरे व्यूअर्स मेरे व्यूअर्स के लिए गाइड करें। The future, belonging, fate, endurance and tree. Bottom of the deck, loss. काफ़ी लॉस फील हो रहा है ना आपको, बहुत ज़्यादा अकेलेपन को फील कर रहे हो आप, बहुत अकेलेपन को फील कर रहे हो। आपको लग रहा है कि सब कुछ ख़त्म हो गया, अब कुछ बचा ही नहीं है ज़िंदगी में, कुछ बता बचा ही नहीं है। पेनफुल टाइम आप गुजार रहे हो, आप बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में दिख रहे हो। मुझे ऐसा लगता है कि आप इस पर्सन को बहुत चीज़ें मानते थे, इस पर्सन के साथ बहुत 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 ज़्यादा प्यार आप करते थे, इस पर्सन को बहुत प्यार, बहुत रिस्पेक्ट आपने की, लेकिन यहाँ पे दिख रहा है कि अब आपके पास कुछ नहीं बचा है, बस आपको बचा है आपके पार्टनर की याद। आपके पार्टनर की याद आपके पास बच गई है, बाकी कुछ नहीं बचा है। फ्यूचर का दिख रहा है, फ्यूचर का कार्ड आया है, फ्यूचर को लेकर के आपने काफ़ी कुछ सोच रखा था, है ना, काफ़ी कुछ सोच रखा था आपने। फ्यूचर, बहुत प्यारा कार्ड, बहुत प्यारी एनर्जी यहाँ पे थी आपकी कि आपको फ्यूचर बनाना है या इनके साथ आना है, इस रिश्ते को बनाने के लिए, इस रिश्ते को रखने के लिए। लेकिन ईश्वर को कुछ और ही मंजूर था, कह सकते हैं ईश्वर को कुछ और ही मंजूर था। यहाँ पे दिख रहा है कि ये जो पर्सन है ना, ये पर्सन ने आपको इतना ज़्यादा परेशान कर दिया, इतना ज़्यादा परेशान कर दिया कि आप कहीं ना कहीं अब जो है ना परेशान हो गए। आप जानते हो कि इस पर्सन के ऊपर ब्लैक मैजिक है या आप दोनों को अलग करने के लिए ब्लैक मैजिक का यूज़ किया गया है, आपको पता है। यहाँ पे आपको पता है कि ब्लैक मैजिक का यूज़ किया गया है, क्योंकि जो भी चीज़ें हैं ना, ये आप दोनों को अलग करने के लिए सारे खेल खेले गए हैं, ठीक है। ब्लैक मैजिक हो, निगेटिविटी हो, आपके पार्टनर के ऊपर निगेटिव एनर्जीज काफ़ी ज़्यादा हो सकती हैं, काफ़ी निगेटिविटी का प्रकोप हो सकता है आप दोनों के रिश्ते के ऊपर, ताकि आप दोनों का रिश्ता बने ही ना, आप दोनों का रिश्ता सक्सेसफुल ही ना हो पाए, ठीक है। मुझे ऐसा दिख रहा है कि आप दोनों ने एक दूसरे के साथ काफ़ी अच्छा खासा टाइम बिताया है, काफ़ी ज़्यादा। अब जो है आप जो है ना, अब अपने आप के ऊपर से ये ब्लैक मैजिक को ख़त्म करना चाहते हो, चाहते हो अपने आप को प्रोटेक्ट करना कि अब मैं प्रोटेक्ट होना चाहती हूँ, मैं नहीं चाहती हूँ कि मेरे रिलेशनशिप के बीच या मेरे ऊपर कुछ ऐसी चीज़ें आएँ, क्योंकि आपके इससे हेल्थ इश्यूज़ भी हो रहे हैं।
आपके हेल्थ इश्यूज़ भी हो रहे हैं, आपकी हेल्थ ख़राब हो रही है, दिन प्रतिदिन ख़राब हो रही है आपकी हेल्थ। आप अपने आप को मेंटेन कर रहे हो ना, आप अपने आप को मेंटेन कर रहे हो कि अरे मैं ठीक कर लूँगी, मैं ठीक हूँ, मैं ठीक हूँ, ठीक है, वो कर रहे हो आप। मुझे कहीं ना कहीं यहाँ पे दिख रहा है कि पिछले छः महीने से आप काफ़ी ज़्यादा परेशान चल रहे हो, पिछले छः महीने से बहुत परेशान चल रहे हो आप। यस, मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपकी लाइफ में कुछ भी सही नहीं चल रहा है, कुछ भी नहीं। आपने कहीं ना कहीं अपने आप को सबसे मिलना जुलना बंद कर दिया है, आपने अपने आप को सेपरेट रखना स्टार्ट कर दिया है। आपकी हेल्थ में भी छः महीने से प्रॉब्लम है, आपको मेंटल हेल्थ भी आपकी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है। आपकी लाइफ पिछले छः महीने से काफ़ी ज़्यादा ख़राब चल रही है, काफ़ी ज़्यादा ख़राब, ठीक है। जहाँ पे आपको पता नहीं है कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कुछ चीज़ें जो है ना आपको देखने को मिल रही हैं। काम का स्ट्रेस, चीज़ों का स्ट्रेस, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आप झेलते हुए दिखाई दे रहे हो। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आप कहीं ना कहीं अपने आप को डील कर रहे हो कि ठीक है, जो भी अब सिचुएशन आई है उसको हम डील कर लेंगे, जो भी सिचुएशन है उसको हम आगे लेके जाएंगे, जो भी सिचुएशन है उसको हम थोड़ा बहुत तो डील कर लेंगे, ज़्यादा डील नहीं कर पाए तो थोड़ा बहुत तो डील कर ही लेंगे। मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि आपकी स्ट्रॉन्ग एनर्जी है, आप कहीं ना कहीं जो है ना स्ट्रॉन्ग हो, आप इस कनेक्शन को समझ रहे हो। आपको लगता है कि ये कनेक्शन आपका ट्विन फ्लेम कनेक्शन है या सोल कनेक्शन है या कार्मिक कनेक्शन है, इसीलिए आपको इतनी तकलीफ़, इतना दर्द, इतना जो है पेन झेलना पड़ रहा है। आपको पेन पेन झेलना पड़ रहा है क्योंकि आपको लग रहा है कि अरे यार क्यों मेरी लाइफ में ये सारी चीज़ें क्यों क्यों, है ना। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आप कहीं ना कहीं इस रिलेशनशिप में जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं थक चुके हो, ठीक है, थक चुके हो आप इस प्रॉब्लम से। ऐसा लगता है जैसे कि क्यों आपकी ज़िंदगी में ऐसा क्यों हो रहा है, आपकी ज़िंदगी में ऐसी चीज़ें क्यों हो रही हैं। कहीं ना कहीं आप जो बैलेंस कर रहे हो ना, जो चीज़ें कर रहे हो ना, सच में आपके लिए भी बहुत ज़्यादा हानिकारक है ये, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है, बहुत ज़्यादा कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको इफ़ेक्ट डाल रही हैं, जो कि आपके ऊपर प्रभाव डाल रही हैं। आपको लगता है कि ये पर्सन, या कहें तो ये पर्सन की वजह से जो भी चीज़ें चल रही हैं ये सही नहीं चल रही हैं। कहीं ना कहीं आप परेशान बहुत ज़्यादा हो, बहुत ज़्यादा परेशान हो। आप सोच रहे हो कि यार क्या करूँ, क्या करूँ, क्या करूँ। डिवोर्स के भी चांसेस आ चुके हैं आप दोनों के रिलेशनशिप में, हस्बैंड वाइफ का रिलेशन है, डिवोर्स के भी चांसेस आप दोनों के बीच में आ चुके हैं। काफ़ी क्लैरिटी नज़र आ रही है मुझे। गाइड करें angels, universe and sisters, please guide करें।
The fool, आपने सब कुछ हार करके ना ईश्वर के ऊपर सब कुछ सौंप दिया है कि भाई मुझे नहीं पता कि अब इसके आगे क्या होगा क्या नहीं होगा, मेरा फ्यूचर मुझे नहीं पता, अब आगे क्या करोगे क्या नहीं करोगे अब तुम जानो, मुझे नहीं पता है। आप जिनको भी मानते हो उनके ऊपर आपने सब कुछ सरेंडर कर दिया है। एट ऑफ वॉन्ड्स, सब कुछ सरेंडर कर दिया है। आप सोच रहे हो कहीं ट्रैवल करने का, कहीं जाने का, कहीं घूमने का, कहीं अपने पार्टनर से ही मिलने का, क्योंकि आपको इनसे बातें करनी है, पूछना है कि क्या है, तुम क्या चाहते हो, फाइनली बताओ कि तुम क्या चाहते हो। कहीं ना कहीं आपने सोच लिया कि इस पर्सन से तो मैं पूछ के ही रहूँगी, ठीक है, मैं इस पर्सन से पूछ के ही रहूँगी कि क्या है तुम्हारे दिल में, दिमाग में, क्या इस रिश्ते को आगे बढ़ाना है कि नहीं बढ़ाना है, या इस रिश्ते में तुम नहीं आना चाहते हो। टेन ऑफ स्वॉर्ड्स, आप, आप एकदम से क्लियर में वे में जो है ना ये पर्सन से पूछना चाहते हो कि क्या करना चाहते हो तुम, ये बता दो मुझे बस। मुझे भी शौक़ नहीं है तुम्हारे पीछे आने का, और मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि आपको जो पेन हो रहा है आप बर्दाश्त कर रहे हो, आप बर्दाश्त कर रहे हो यहाँ पे, और ये जो पेन है ना ये आप कब तक बर्दाश्त करोगे? आप ये भी सोच रहे हो कि कब तक मैं बर्दाश्त करूँगी, कब तक ये जो पेन है मैं झेलती रहूँगी, कुछ तो इसका सोल्यूशन निकले। या तो तुम हाँ बोलो चाहे ना बोलो, तुम बता दो, तुम मेरी लाइफ में आ तो या तो आ जाओ या निकल जाओ, ठीक। आपने ये डिसाइड कर लिया कि तुम मेरी लाइफ में आ जाओ या निकल जाओ। सो यहाँ की एनर्जी मुझे काफ़ी ज़्यादा दिखाई दे रही है। ऐसा लगता है जैसे कि आप दोनों के बीच में टेन ऑफ स्वॉर्ड्स काफ़ी ज़्यादा पेन है, काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपको और आपके पार्टनर के बीच में काफ़ी कुछ चीज़ें आपको बर्दाश्त करनी पड़ती हैं, काफ़ी ज़्यादा बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर और आपके बीच में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं ना जो कि अनएक्सपेक्टेड हैं, अनएक्सपेक्टेड, ठीक है। आप अभी भी इस पर्सन को चाहते हो, आप अभी भी इस पर्सन को दुआओं में, प्रार्थनाओं में मांग रहे हो, आप हील करना चाहते हो इस रिश्ते को, इस रिश्ते को जो है ना आप किसी भी कीमत पे अभी भी चाहते हो कि ये ये रिश्ता जो है ना मेरा बच जाए। इस रिश्ते में कहीं ना कहीं आपको लगता है कि आपकी होप जुड़ी हुई है, आपकी आस्था जुड़ी हुई है कि मेरा ये रिश्ता कैसे भी करके मुझे मिल जाए, कैसे भी करके मुझे ये रिश्ता चाहिए ही चाहिए, ठीक है। मुझे यहाँ पे ऐसा फील हो रहा है। चलिए देखते हैं इस रिश्ते की जो है, इस रिश्ते का फ्यूचर क्या हो सकता है। सो इस रिश्ते का फ्यूचर क्या हो सकता है? इतना ज़्यादा पेन झेलने के बाद क्या हो सकता है इस रिश्ते का पेन, इस रिश्ते का फ्यूचर क्या हो सकता है? व्हील ऑफ फॉर्चून, आपके रिश्ते में एक नया चेंज आएगा, एक नया चेंज। जितनी निगेटिविटी है, निगेटिविटी ख़त्म, एकदम ख़त्म आपके जीवन से, बाय बाय टाटा, अब नहीं मिलेंगे दोबारा। <laughs> वही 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 वाली एनर्जी आ रही है। ऐसा लगता है कि दुख भरे दिन गए, अब जो है दुख भरे दिन चले जाएंगे।
है ना। ये जो गहरा चांद था, काला चांद था, जो अमावस की रात थी, ये अमावस की रात ख़त्म, ठीक है। आपके ज़िंदगी में जितना कुछ हुआ, जितना कुछ अभी तक आपने झेला, ये ख़त्म, ठीक है, ये सब कुछ ख़त्म। यहाँ पे अब जो है दिख रहा है कि एकदम से आपके पार्टनर के अंदर एकदम से पैशन आएगा और ये पर्सन सबको छोड़ छाड़ के ये पर्सन आपके तरफ आएंगे, डिसीज़न लेंगे, स्ट्रॉन्ग सा डिसीज़न। क्वीन ऑफ कप्स, आपके प्यार को पहचानेंगे ये पर्सन। फाइनली यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन आपके प्यार को पहचानेंगे। और बॉटम ऑफ द डेक देखो, टू ऑफ कप्स का कार्ड। <laughs> आपके प्यार को पहचानेंगे ये आपके पार्टनर, और आपकी तरफ ये पर्सन भागते हुए, दौड़ते हुए, एकदम से भागते हुए, दौड़ते हुए ये पर्सन आने वाले हैं, ठीक है। आप भरोसा नहीं करोगे, बट ये जो पर्सन है ना, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, बहुत ही ज़्यादा। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये पर्सन बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं आपसे, एकदम से लगता है जैसे कि दिल ही दिल में एकदम से जैसे आपको अपना बना चुके हैं, ठीक है। और ये पर्सन जो एहसास कर रहे हैं, ये पर्सन ना काफ़ी अलग एहसास है, काफ़ी ज़्यादा अलग सा एहसास मुझे फील हो रहा है यहाँ पे। ऐसा मुझे फील हो रहा है कि आपके पार्टनर आपको चाहते हैं तो दिल से चाहते हैं, और ये पर्सन आएंगे तो एकदम से जल्दी आएंगे, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है आपके कार्ड्स में फ्यूचर है आप दोनों का, सो आप टेंशन मत लो। ओवरऑल रीडिंग में यही दिख रहा है मुझे आपकी एनर्जी के अनुसार से। सो ये है आपकी एनर्जी, आपकी रीडिंग। तो मिलते हैं फिर आपसे किसी नई रीडिंग में। और अगर आप मुझसे पर्सनल tarot रीडिंग लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर अवेलेबल है वहाँ पे कांटेक्ट कीजिए। मिलते हैं फिर आपसे किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।